दोस्तों कल आपने देख लिया होगा Modi साहब को भाई साहब हर आदमी मस्का लगा रहा था, बाइडन से लेकर ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री। बाइडन बोल रहे थे साहब ऑटोग्राफ दे दो हमें। तो भैया America में जो प्रोग्राम हो रहा है Modi जी के लिए डिनर आयोजित, उसमें भैया जी लोगों ने भीड़ लगा रखी है और बाइडन के सारे टिकट बिक गए हैं। वो कह रहे हैं भाई साहब अब हम कैसे अप्रूवल दें, जगह ही नहीं बची है। भैया जी बहुत मस्का लगा रहे थे। इसी बीच भैया जी ग्लोबल लीडर्स की रैंकिंग आ गई, आप स्वयं देख लीजिए Modi 78% पे हैं और उसके नीचे जो ओब्राडोर हैं मैक्सिको के वो 62% है। मतलब Modi जी का 16% ज्यादा अप्रूवल है भाई साहब सेकंड पोजीशन से। ये है जलवा भाई साहब। बाइडन देखो 42%, इनके देश में इनकी कोई नहीं सुनता। तो Modi साहब की भारत में जो महिमा है, Modi जी को जो आप लोग सपोर्ट देते हैं, उसी के कारण आज बाइडन जो है ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री सब चक्कर काट रहे हैं। लेकिन साहब Modi जी क्या कर रहे हैं ये बड़ा सवाल है। तो भैया जी Modi जी ने बिल्कुल बहुत शानदार बात कही है और ये जो सीखे हैं Modi जी सरदार पटेल से सीखे हैं। सरदार पटेल को भी बहुत मक्खन लगाते थे माउंट बेटन वगैरह, वो कहते थे फालतू की बातें नहीं चलेंगी, मुद्दे की बात पे आओ, मुद्दे की बात करो। वही किया है Modi जी ने। G7 में उन्होंने पूछ लिया कि जी बताओ हमें ये G7 G20 की जरूरत क्या है, क्यों दुनिया में SCO BRICS जैसे हजारों संगठन बन गए भाई साहब, टाइम खोटी कर रहे हैं ये। अगर दुनिया में यूनाइटेड नेशंस का आविष्कार हुआ था वर्ल्ड वॉर 2 के बाद तो क्यों हुआ था, और अगर यूएन सफल है तो इनकी जरूरत क्या है भाई साहब। हर कॉन्फ्लिक्ट की चर्चा के लिए G7, G20, SCO, BRICS क्यों बना रखे हैं? इसका मतलब सीधा सीधा ये है यूनाइटेड नेशंस असफल हुआ है, और ये इसलिए हुआ है क्योंकि इसमें सभी लोगों को रिप्रेजेंटेशन नहीं है। भारत जैसे देश को आज तक यूएनएससी में वीटो का अधिकार नहीं है। यही है मुद्दा जो Modi साहब ने उठाया है G7 में। डायरेक्टली नहीं कहा उन्होंने, लेकिन इनडायरेक्टली रिफॉर्म की बात कह के उन्होंने यही कहा है कि भैया ये फालतू में दुनिया भर में हवाई जहाज से मत घूमो, UNSC में आपने निर्माण किया है, यूएन का गठन है, तो उनका महत्व बढ़ाओ, उनमें दुनिया की आवाज सुनी जाए, दुनिया की आवाज बोली जाए, उसके लिए रिफॉर्म जरूरी है और उस रिफॉर्म के सेंटर में भारत होना चाहिए। ये है भाई साहब अर्जुन की तरह तोते की आंख पर निशाना लगाना। बहुत बढ़िया घटनाक्रम है भाई साहब, इन लोगों की मक्खनबाजी में नहीं पड़ने का। ये भैया जी सोचते कुछ है करते कुछ और है, इसलिए सजग चौकन्ने रह के अपने राष्ट्रीय हितों को Modi साहब आगे बढ़ा रहे हैं, ये सबसे अच्छी बात है भाई साहब। रही बात ये कि लोगों को खुश होना है तो भैया जी हो लो, उसमें हमें कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन हमारा जो उद्देश्य है, हमारे जो हित हैं, वो सधना चाहिए, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये लोग तो भैया जी आज मीठी बातें कर रहे हैं, परसों रिपोर्ट जारी कर देंगे Modi जी के खिलाफ, तो इनकी बातों पे हमें ज्यादा कोई इंटरेस्ट नहीं है भैया जी। जिसको दिखावटी हाथी के दांत हैं, खाने के अलग हैं भैया जी, पचाने के अलग हैं। बाइडन बब्बा के पेट में दांत हैं, जैसे भारत में नीतीश कुमार के हैं। भरोसा नहीं करते भैया जी इनके ऊपर अपन तो।